इस वीडियो में हम लोग बिल्कुल शुरुआत से सीखने वाले हैं कि रैखिक समीकरण को किस तरह से बनाया जाता है। देखिए, रैखिक समीकरण उसे कहते हैं जिसमें x का पावर एक रहता है। देखिए, यहाँ पर x के पावर कुछ वो नहीं है ना, तो इसका मतलब यह हुआ कि x के पावर एक है। यहाँ पर भी x के पावर एक है, तो इस प्रकार के समीकरण को रैखिक समीकरण कहते हैं। तो देखिए, यह जो समीकरण है यह सिंपल समीकरण है और यह समीकरण जो है यह भिन्न के रूप में है। तो रैखिक समीकरण आपको दो ही तरह को देखने को मिलेगा, एक इस तरह से सिंपल मिलेगा और दूसरा इस तरह से भिन्न के रूप में मिलेगा। तो इन दोनों को हम बनाकर देखेंगे और बिल्कुल शुरुआत से बनाएंगे। तो देखिए, यह वाला समीकरण हम पहले बनाते हैं क्योंकि यह थोड़ा सा आसान है और पहले आप आसान समझ लेंगे तो फिर आप यह भी बहुत ही आसानी से समझ लेंगे। तो देखिए, समीकरण जब भी बनाइएगा ना, तो देखिए मैथ के आप सवाल बनाते होंगे तो इस तरह से बराबर का चिन्ह देकर बनाते होंगे। लेकिन यह बात आप लोग ध्यान दीजिएगा, देखिए समीकरण जब भी बनाइएगा ना तो इस तरह से शुरू में बराबर का चिन्ह मत दीजिएगा, आप इसमें इस तरह का चिन्ह दीजिएगा, ठीक, या फिर हिंदी में लिखिएगा या, ठीक, इन दोनों में से कोई भी या तो या लिखिएगा या फिर इस तरह से चिन्ह दीजिएगा समीकरण बनाते समय। तो सबसे पहले हम इस तरह से चिन्ह दे देते हैं। अब देखिए समीकरण में करना क्या है, इसमें हमें x का मान निकालना है और किसी भी तरह से निकाल देना है। इसमें आप अपना दिमाग लगाइएगा। तो देखिए x यहाँ पर है, तो x के मान निकालने के लिए हम क्या करेंगे, या फिर यह नियम होता है कि इस वाले अंक को ना पूरा को इधर ही रहने देते हैं। तो यहाँ पर दो एक्स है ना, तो इसको हम इधर ही रहने देते हैं। उसके बाद बराबर का चिन्ह, उसके बाद बराबर के बाद वाला जो अंक है ना उसको लिखा जाता है। तो बराबर के बाद क्या है, देखिए बीस है तो हम बीस लिखेंगे। उसके बाद आप देखिए यहाँ पर हमने इस चार को छोड़ा है ना, तो इस चार को भी हम क्या करते हैं, बराबर के उस पार भेज देते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है प्लस चार, तो बराबर के उस पार जाएगा तो यह हो जाएगा माइनस चार, चिन्ह बदल जाता है। कहने का मतलब कि बराबर के इस पार से उस पार जब अंक जाता है तो उसका चिन्ह उल्टा हो जाता है। प्लस रहता है तो माइनस में हो जाता है, माइनस रहता है तो प्लस हो जाता है, गुणा रहता है तो भागा में हो जाता है और भागा रहता है तो गुणा में हो जाता है। यह आप लोग याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए यह चार प्लस में है इस पार, तो बराबर किस पार आएगा तो हो जाएगा माइनस चार। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होगा। और फिर हम इस तरह से चिन्ह देंगे, उसके बाद फिर हम इसको लिखेंगे दो एक्स, उसके बाद बराबर के चिन्ह। अब इसको घटा दीजिए तो बीस मले चार घटेगा, यह बचेगा सोलह।
अब क्या करना है देखिए, हमें x का मान निकालना है तो हम क्या करेंगे, x को इधर ही रहने देंगे। तो x को मैं इधर ही रहने देता हूँ, उसके बाद बराबर का चिन्ह। अब आप हमें बताइए कि दो में और x में कौन सा संबंध है। तो देखिए इसके बीच में कोई भी चिन्ह नहीं है, इसका मतलब यह हुआ कि दो और x, यहाँ पर रफ में जरा समझिएगा, इसका मतलब यह हुआ कि दो और x में गुणा का संबंध है। यह इस तरह से है, दो गुणे एक्स, यह इस तरह से है, तो बीच में इसके गुणा है, कोई चिन्ह नहीं है तो तो गुणा है तो बराबर के उस पर जाएगा तो क्या हो जाएगा, भागा हो जाएगा। तो देखिए दो इसमें गुणा के साथ है ना, तो इस पर आएगा तो भागा में हो जाएगा। तो भागा में किस तरह से होगा वो समझिए। तो बराबर की इस पर क्या है, सोलह है ना, तो हम पहले सोलह को लिख देंगे, उसके बाद हम दो को लिखेंगे लेकिन नीचे लिखेंगे, भागा में लिखेंगे, तो यहाँ पर होगा दो। अब इसको कटा देना है, तो देखिए दो से सोलह जो है आठ बार में कटेगा, तो यहाँ पर हमारा x बराबर क्या आया है, यह आया है आठ, और यही हो गया इसका राइट आंसर। तो इस तरह से समीकरण बनाया जाता है। तो मैं यह आशा करता हूं कि आपको इस तरह से सिंपल समीकरण बनाना बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि आ गया है तो इस वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। अब यह दूसरा समीकरण समझिए कि यदि समीकरण भिन्न के रूप में दिया रहेगा तो उसको हम किस तरह से बनाएंगे। तो देखिए जिस तरह से सिंपल भिन्न का जोड़ बनाया जाता है या फिर सिंपल भिन्न का घटाव बनाया जाता है ना, उसी तरह से समीकरण भी बनाया जाता है। आप कुछ समय के लिए भूल जाइए कि यह समीकरण है, मान के चलिए कि यह भिन्न का जोड़ है। तो जिस तरह से भिन्न का जोड़ बनाया जाता है उसी तरह से हम इसको बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर पाँच है, यानी कि पाँच ऊपर में है ना, तो हम यह मान सकते हैं कि पाँच के नीचे एक छुपा हुआ है। तो हम तीन और एक का लघुत्तम निकालेंगे। तो यहाँ पर मैं निकालता हूँ, देखिए तीन और एक का लघुत्तम, यह किसी से नहीं जाएगा तो इसका लघुत्तम हो जाएगा तीन गुणे एक बराबर तीन ही होगा। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ तीन। इस तरह से सिंपल भिन्न का जोड़ बनाया जाता है उसी तरह से हम इसको बनाएंगे। तो देखिए तीन के पहाड़ा में तीन एक बार में आता है, इसलिए हम एक में गुणा कराएंगे किससे, इसके ऊपर क्या है एक्स है ना, तो एक्स में गुणा कराएंगे तो यह होगा एक्स ही हो जाएगा। तो यहाँ पर हो गया एक्स, फिर प्लस का चिन्ह है तो प्लस। अब एक के पहाड़ा में तीन कितने बार में आता है, तो एक के पहाड़ा में तीन जो है यह तीन बार में आता है, इसलिए हम तीन में और इसके ऊपर क्या है पाँच है ना, तो पाँच में गुणा कराएंगे इस तरह से, तीन गुणे पाँच, तो इसको कराएंगे तो यह हो जाएगा पंद्रह। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पंद्रह, बराबर में क्या है तो बराबर में छः है। देखिए अब इतना करा देने के बाद अब जानते हैं क्या करना है, अब तिरछा तिरछी गुणा करा देना है। देखिए यह छः जो है ना यह भी ऊपर में ही है, इसके नीचे में हम एक लिख सकते हैं। अब तिरछा तिरछी इस तरह से गुणा कराना है। देखिए एक में हम गुणा कराएंगे इसके साथ पूरा वाले के साथ, और तीन में हम गुणा कराएंगे छः के साथ।
तो देखिए जब हम एक में एक से गुणा कराएंगे तो एक ही हो जाएगा, फिर प्लस है तो प्लस, फिर हम एक में पंद्रह से गुणा कराएंगे तो पंद्रह ही हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पंद्रह बराबर। अब हम छः में तीन से गुणा कराएंगे तो यह क्या होगा, यह हो जाएगा छतरी अठारह, तो यहाँ पर हो जाएगा अठारह। अब क्या करना है, x का हमें मान निकालना है, तो हम x को इधर ही रहने देते हैं और पंद्रह को भी उस पार भेज देते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस बार पहले से है अठारह, तो अठारह ज्यों का त्यों, यह पंद्रह इधर है प्लस में, तो इस पर आएगा तो हो जाएगा माइनस में, तो यह हो जाएगा माइनस पंद्रह। इस तरह से समझ में आ रहा है ना। अब देखिए क्या करना है, इसको घटा देना है, तो x बराबर हो जाएगा क्या होगा, तो अठारह मले पंद्रह को घटा देना है। तो देखिए अठारह मले पंद्रह घटाएंगे तो क्या बचेगा, यह बचेगा तीन, और यही हो गया इसका राइट आंसर। तो इस तरह से समीकरण बनाया जाता है। अब तीसरा और चौथा समीकरण को समझिए। तो देखिए इसमें अंतर क्या है, इसमें दो दो जगह पर x है, यहाँ पर भी x है और यहाँ पर भी x है और इसमें भी दो जगह पर x है। तो देखिए कोई सा भी समीकरण क्यों ना हो और कितना भी जगह पर x क्यों ना हो, यदि इसमें x का पावर एक है, इसमें आप देखेंगे कि x का पावर एक है, यहाँ पर भी एक है, यहाँ पर भी एक है, यहाँ पर भी एक है और यहाँ पर भी एक है, तो यह रैखिक समीकरण है, ठीक। और देखिए जब पावर एक ही रहता है, कहने का मतलब कि पावर एक है तो एक है, दो है तो दो है, दोनों जगह पर वही होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो इस तरह से जब पावर रहता है, और चाहे वो एक एक जगह पर हो या दो जगह पर हो या तीन जगह पर हो या चार जगह पर हो, कई जगह पर हो, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। क्या करना है हमें, देखिए अब करना क्या है उसको समझिए। तो सबसे पहले तो इस तरह से चिन्ह देना है, उसके बाद जो जो एक्स वाला है ना उसको एक साथ लाना है। तो यहाँ पर देखिए यह तो दोनों एक ही साथ हैं, तो यहाँ पर अच्छा बात है, लेकिन यहाँ पर यह दोनों एक साथ नहीं है, एगो यहाँ पर है और एगो यहाँ पर है। तो पहले आप इसको समझ लीजिए। तो देखिए यहाँ पर है चार एक्स और यहाँ पर है दो एक्स, दोनों में एक्स लगा हुआ है। तो जब इस तरह से दोनों में एक्स लगा हुआ है और दोनों का पावर बराबर है तो यह आपस में जुट जाएगा। यदि घटाव का चिन्ह रहता तो यह घट भी जाता, ठीक। तो यहाँ पर देखिए चार में हम दो जोड़ेंगे तो क्या होगा, चार दो छः होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे छः और एक्स इसके साथ चिपका देंगे। कहने का मतलब कि हमने चार एक्स को जोड़ा है दो एक्स के साथ। जिस तरह से सिंपल जोड़ किया जाता है यह भी उसी तरह से जुड़ता है, या फिर घटाना होता तो घटता। उसके बाद बराबर का चिन्ह, अब बराबर के बाद क्या है, तो यह है चौबीस, तो चौबीस ज्यों का त्यों। हमें x का मान निकालना है। यह आप हमेशा याद रखिएगा कि रैखिक समीकरण में या कोई सा भी समीकरण में हमें x का मान निकालना होता है। तो x का मान हमें निकालना है तो हम x को इधर ही रहने देते हैं और इसके साथ में जो छः लगा हुआ है उसको हम उस पार भेजेंगे। तो पहले मैं चौबीस को लिख लेता हूँ।
अब आप यहाँ पर बताइए कि छः एक्स के साथ गुणा में है ना, तो इस पर आएगा तो हो जाएगा भागा में, यानी कि नीचे आएगा तो यहाँ पर हो जाएगा छः। अब जो जो कटेगा उसको कटा दीजिए। तो देखिए छः के पहाड़ा में चौबीस जो है कितने बार में आता है, तो देखिए छः, छः दूनी बारह, छः तिरी अठारह, छः चौके चौबीस, छः के पहाड़ा में चौबीस जो है चार बार में आता है। तो यहाँ पर क्या आया है, एक्स बराबर आया है चार, और यही हो गया इसका राइट आंसर। तो इस तरह से जब समीकरण रहता है जिसमें दो जगह पर एक्स रहता है तो उसको इस तरह से बनाया जाता है। अब इस वाले को समझिए, इसमें भी दो जगह पर एक्स है, लेकिन इसमें अंतर यह है कि एगो एक्स यहाँ पर है और एगो एक्स यहाँ पर है। तो देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक्स वाले को एक साथ लाएंगे। तो इस तरह से सबसे पहले हम चिन्ह दे देते हैं, उसके बाद पाँच एक्स है ना, तो पाँच एक्स ज्यों का त्यों, पहले हम इसको नहीं लिखेंगे, पहले हम इसको लिखेंगे। तो देखिए यह बराबर किस पार है और इस पार है यह तीन एक्स और यह प्लस में है, कोई भी चिन्ह नहीं है, तो इसका मतलब कि यह प्लस तीन एक्स है। तो यह बराबर किस पर आएगा तो यह हो जाएगा माइनस तीन एक्स, इस तरह से हो जाएगा। और हम बराबर का चिन्ह दे देते हैं, अंक वाले को उस साइड लिख लेते हैं। तो देखिए यह माइनस बीस है और बराबर के उस पर जाएगा तो क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा प्लस बीस, तो यहाँ पर होगा बीस, इस तरह से। समझ में आ रहा है ना। अब क्या करना है, देखिए यहाँ पर घटाव का चिन्ह है ना, तो इसको हम घटा देंगे। जिस तरह से सिंपल घटाव बनाया जाता है उसी तरह से घटा देना है। तो पाँच एक्स मतलब तीन एक्स घटेगा, यह बचेगा दो एक्स बराबर बीस। अब हमें एक्स को इधर ही रहने देना है और दो को उस पार भेजना है, तो यह क्या हो जाएगा बीस बटा में दो, जो जो कटेगा उसको कटा देना है। तो दो से बीस कटेगा दस बार में, तो यहाँ पर हमारा x बराबर क्या आया है, यह आया है दस। तो इस तरह से समीकरण को बनाया जाता है। अब मैं आप लोगों के लिए एक होमवर्क दे देता हूं और यह आप लोग बनाइएगा और बनाकर देखिएगा कि आप लोगों को समीकरण बनाना आ रहा है या नहीं। तो देखिए समीकरण यह है पाँच एक्स माइनस चालीस बराबर, यहाँ पर मैं पाँच लिख दिया हूँ, ठीक, और इसका आंसर आएगा, जानते हैं क्या, इसका आंसर आ रहा है नौ। और इसको आप लोगों को बनाना है और बनाकर हमें बताना है कि आप लोगों को समीकरण बनाना आया या नहीं।